ये देखिए दोस्तों, हमारी इस तरह की फिनिशिंग है मेलामाइन पॉलिश की। ये हमने ब्रश से किया है, इसमें स्प्रे गन का प्रयोग नहीं किया है हमने। फिर भी इसकी फिनिशिंग स्प्रे गन जैसी है, कोई भी इसको बता नहीं सकता कि स्प्रे गन से हुआ है या ब्रश से हुआ है। देखिए मैं इसके ऊपर कपड़ा भी मार रहा हूँ। इस पॉलिश को करते समय हमें कुछ प्रॉब्लम आती है जो आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो में कि क्या-क्या प्रॉब्लम आती है, किस कारण से यह प्रॉब्लम होती है। बाकी आप नई लकड़ी के ऊपर भी इसी तरह से फिनिशिंग दे सकते हैं, इसी तरह से पॉलिश कर सकते हैं ब्रश से भी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि यह प्रोसेस कैसे होता है। पहले इसमें देखते हैं कि जो प्रॉब्लम आई थी उसका सोल्यूशन क्या है हमारे पास। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है कभी-कभी हमें पॉलिश करते समय मेलामाइन पॉलिश। तो इसका सोल्यूशन इस वीडियो में आपको पता लगेगा कि क्या इसका सोल्यूशन है। पहले इसके कारण जान लेते हैं कि यह किन कारणों से हो जाता है। नंबर एक, अगर हम इसमें डबल कोट्स बिना सूखे हुए इसको यानी कि एक दो घंटे के अंदर ही मार देते हैं तो इस तरह की प्रॉब्लम हो जाती है। नंबर दो, अगर इसमें हम कोई दूसरा थिनर यूज कर लेते हैं, जैसे मेलामाइन में कोई दूसरा थिनर यूज कर लिया तो भी कभी-कभी यह प्रॉब्लम आ जाती है। बाकी कभी-कभी यह प्रॉब्लम मौसम की वजह से भी आ जाती है। जब मौसम हमारा ख़राब होता है तो जल्दी नहीं सूख पाती है, तो इसलिए यह प्रॉब्लम आ जाती है। तो चलिए अब देखते हैं कि इसका क्या सोल्यूशन है। पहले इसको सुखा लेते हैं पूरा, जब ये सूख जाएगा तब आपको पता लगेगा कि कितनी दिक्कत है इसमें। तो देखिए अभी हमारा ये सूख चुका है पूरा। अब देखिए ये हल्का हल्का सा दिख रहा है, लेकिन ये सही होगा कि नहीं होगा ये आपको आगे पता लगेगा कि किस तरह से सही होगा ये। तो हम इसके ऊपर रेगमाल लगाएंगे डेढ़ सौ नंबर पानी के साथ में। हमने इसके पर मेलामाइन सीलर का दूसरा हाथ मारा था तब यह प्रॉब्लम आ गई थी, और कलर हमने इसके ऊपर ब्राउन किया था। तो अभी हम इसके ऊपर पूरा रेगमाल लगा लेते हैं दबा के, ताकि हमें पता लग जाए कि ये सही होगा कि नहीं होगा। रेगमाल लगाने के बाद में ही पता लगेगा। वैसे तो यह प्रॉब्लम बहुत कम ही आती है, लेकिन कभी-कभी दिक्कत आ जाती है तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो अभी हम इसको कटाई कर लेते हैं, देखते हैं कि ये सेट होगा कि नहीं सेट होगा। कटाई करने के बाद ही पता लगेगा हमें। पूरा दबा के रेगमाल लगा देना है इसके ऊपर। अगर सेट होगा तो ठीक है, नहीं तो फिर हमें इसका रिमूव करना पड़ेगा पूरा। देखिए अभी हमने इसके ऊपर रेगमाल लगा लिया है, पूरा दबा के रेगमाल लगा लिया है। ये देखिए वैसे तो काफ़ी हद तक सही हो गया है, ये देख सकते हैं, लेकिन ये पूरा प्रॉपर सही नहीं हुआ है जो फूला हुआ था हमारा। ये देखिए अभी इसके निशान दिख रहे हैं। अब इसके ऊपर हम अगर डबल कोट लगाएंगे तो ये फिर से फूल जाएगा, इसलिए अब इसके ऊपर पॉलिश करने का हमें कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस पॉलिश को हमें रिमूव करना पड़ेगा, तभी इसके ऊपर दूसरी बार हम पॉलिश कर सकते हैं, अन्यथा इसके ऊपर पॉलिश नहीं कर सकते। अगर आपकी पॉलिश में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, जैसे देखिए यहाँ पर ये सही है, अगर इस तरह की प्रॉब्लम है तो ये सेट हो जाएगा। बाकी जैसे देखिए इस तरह की अगर प्रॉब्लम है तो ये सही नहीं होगा। जब इसके ऊपर आप डबल कोट लगाएंगे तो ये फिर जैसे जैसे पहले था वैसे ही हो जाएगा। तो हमें इसको रिमूव करना पड़ेगा पूरी पॉलिश को। रिमूव करने के लिए आप इसके ऊपर रेगमाल भी लगा सकते हैं पट्टे वाला।
या फिर इसको आप पेंट रिमूवर से भी रिमूव कर सकते हैं। तो हम पेंट रिमूवर ही यूज करेंगे। देख देख लीजिए हमारे पास है लिटिल ऑटो कंपनी का है, आप कंपनी कोई दूसरी भी यूज कर सकते हैं। ये आपको आधा लीटर की पैकिंग में मिल जाएगा। और सावधानियाँ इसके ऊपर लिखी हुई हैं कि इसको यूज करने से पहले क्या क्या सावधानियाँ हमें बरतनी चाहिए। और हाथों में ग्लव्स वगैरह ज़रूर पहन लें। यूज करने से पहले इसको अच्छी तरह हिलाना है और ढक्कन आपको बहुत ही ध्यान से खोलना है, क्योंकि इसके अंदर गैस भरी होती है। जब ढक्कन खोलेंगे तो आपके मुंह के ऊपर छींटे पड़ेंगे, इसलिए इसको ध्यान से खोलना होता है। सेफ्टी का इसमें आपको ध्यान रखना है। और जब भी इसको यूज करना है ब्रश से ही यूज करना है। ब्रश आप कोई भी ले सकते हैं, दो इंची या तीन इंची का, फिर अप्लाई कर सकते हैं इसके ऊपर। मेरा थोड़ा ही काम है, मैं इसलिए इसको ऐसे ही डाल रहा हूँ, बाकी आप डब्बे में निकाल के ब्रश से लगा दें इसके ऊपर। पूरी पॉलिश के ऊपर लगाना है हमें, इस तरीके से पूरी पॉलिश के ऊपर लगा देंगे ब्रश से। और लगाने के बाद में इसको पाँच सात मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। ये देखिए इस तरीके से लगाने के बाद भी इसको पाँच सात मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। सो जब ये फूलने लग जाएगा तब इसको रिमूव करना है हमें। और दोस्तों ये है हमारी E Book, इसमें आपको सभी प्रकार के पेंट और पॉलिश की डिटेल मिल जाएगी विद मटेरियल के साथ में। और इसमें मेरा व्हाट्सअप नंबर भी मिल जाएगा, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल कर सकते हैं या फिर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। इसको खरीदने के लिए आप किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर लिंक दिया होता है, पोलीस पेंट करना सीखें, उस लिंक पर क्लिक करेंगे सीधा बुक पे पहुँच जाएंगे। उसके बाद व्यू now पे क्लिक करेंगे, फिर अपना name, email address, phone number, amount भर के नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और इसको डाउनलोड कर लेंगे। तो देखिए अभी हमारी पूरी पॉलिश फूल चुकी है। देखिए इस तरीके से फूल चुकी है पूरी पॉलिश। अब कोई हमें ब्लेड लेनी है, आरी की भी ब्लेड ले सकते हैं या फिर आप पत्ती भी ले सकते हैं। या देखिए इस तरह की हमारी है एक पत्ती, इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। और इस तरीके से इसको खुरच के पूरा साफ़ कर देना है। अगर आपकी पॉलिश पुरानी है, पॉलिश या पेंट जो भी है वो इस तरह से पेंट रिमूव लगाने से सारा ही रिमूव हो जाएगा। अगर आपका पेंट हुआ है उसके ऊपर आप पॉलिश करना चाहते हैं तो इस तरीके से पेंट रिमूव करके उसके ऊपर पॉलिश कर सकते हैं। तो इसको खुरच के पूरा निकाल देना है हमें, कहीं पर भी सीलर नहीं रहना चाहिए। बाकी जो हमने इसके ऊपर स्पीड पॉलिश यूज़ की थी पहले वो नहीं निकलेगी। और रिपेयर वगैरह करने की इस, भी इसके ऊपर ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि रिपेयर हमने अभी की है, क्योंकि ये पॉलिश नहीं है, ताज़ी हमने पॉलिश करी थी। पॉलिश करते समय ही यह प्रॉब्लम आएगी, बाद में आपको ये प्रॉब्लम नहीं दिखेगी। तो इसी तरीके से खुरच के इसको पूरा निकाल देना है, पूरी पूरा जो भी सीलर है वो सारा निकल निकाल देना है इस तरीके से।
इस तरीके से निकालने के बाद में इसके ऊपर थिनर के एक हाथ, एक दो हाथ मारने पड़ेंगे तो रगड़ के मारना पड़ेगा ताकि जो कलर वगैरह रह गया हो वह पूरा साफ़ हो जाए। थिनर है हमारे पास, थिनर आप कोई भी ले सकते हैं, एनसी थिनर, मेलामाइन थिनर, और दबा के इसको रगड़ देना है ताकि जो थोड़ा बहुत सीलर रह गया हो वह भी निकल जाए इस तरीके से। और उसके बाद में हमें रेगमाल भी लगाना है इसके ऊपर। देखिए जैसे थोड़ा बहुत रह जाता है उस पर आप डबल डबल भी मार सकते हैं पेंट रिमूवर अगर नहीं निकलता है तो। उसके बाद में हमें इसके ऊपर रेगमाल लगाना है। रेगमाल डेढ़ सौ नंबर का यूज करेंगे हम। ये देखिए पूरा साफ़ हो गया है। अब इसके ऊपर हमें रेगमाल लगाना है। ये डेढ़ सौ नंबर का रेगमाल है, वाटरप्रूफ, इसको दबा के लगा देना है। अब देखिए हमारी लकड़ी बिल्कुल नई हो गई है। इसके ऊपर स्पीड पॉलिश जो लगी थी वही लगी है, बाकी कुछ भी नहीं लगा है इसके ऊपर। अब अब बिल्कुल नई लकड़ी है ये। अब इसके ऊपर हमें सीलर मारना है। मेलामाइन पॉलिश कर रहे हैं हम इसके ऊपर, इसलिए मेलामाइन पॉलिश लगाएंगे। ये ब्रश से ही करेंगे हम इसके ऊपर। एक कोट इसके ऊपर सीलर मार देना है इस तरीके से। उसके बाद में इसको सूखने के लिए छोड़ देना है। ये देखिए एक कोट लग गया है, अब सूखने के लिए छोड़ देना है। सूखने के बाद में इसके ऊपर हमें रेगमाल लगाना है। वही डेढ़ सौ नंबर का रेगमाल हम फिर से इसके ऊपर प्रयोग करेंगे। दबा के लगा देना है इसको। रेगमाल होने के बाद में हम इसके ऊपर कलर करेंगे। बाकी अगर आपको नेचुरल ही रखना है तो उसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं, इसके ऊपर कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है कलर करने की। इसके ऊपर डायरेक्ट सीलर या ग्लोसी अप्लाई कर सकते हैं आप। तो हम इसके ऊपर कलर करेंगे। कलर आप कोई भी कर सकते हैं। एक हमारे पास चारकोल है, एक है रेड ब्राउन और दूसरा हमारे पास वॉलनट, तीसरा ये वॉलनट है। कलर आप जो भी चाहे कर सकते हैं। ये देखिए ये रेड ब्राउन है, ये रेड टोन है, इसकी लाल कलर है, ये बिल्कुल लाल होगा रेड, और ये काला है, और ये तीसरा हमारे पास वॉलनट है। हम इसको हल्की सी रेड टोन करने वाले हैं। ये देखिए ये वॉलनट है, रेड टोन करने वाले हैं तो हम इसमें रेड का प्रयोग करेंगे और ब्लैक का प्रयोग करेंगे, चारकोल का। इसको हम स्पीड पॉलिश में मिलाएंगे। बाकी आप सीलर में भी मिक्स करके कलर चढ़ा सकते हैं। ये स्पीड पॉलिश है हमारी, फिल्टर की हुई पॉलिश है ये। कलर आप अपनी मर्जी से चॉइस कर सकते हैं। ये हम इसमें रेड ब्राउन मिक्स कर रहे हैं, रेड ब्राउन वुड स्टीनर, और इसमें ब्लैक मिक्स करेंगे हम चारकोल थोड़ा सा, क्योंकि हमें रेड टोन पे करना है। बाकी आप चाहें तो वॉलनट भी कर सकते हैं ब्राउन, उसमें सिर्फ आप वॉलनट का ही प्रयोग करेंगे।
और कपड़े कपड़े से इसको अप्लाई करना है, ब्रश से बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है। एक कलर कपड़े से ही होता है। इस तरीके से कपड़े को डुबो के कपड़ा निचोड़ देना है पूरा, सूखा सूखा इसके ऊपर रगड़ना है। इस तरीके से सूखा सूखा लगाएंगे तो कलर हमारा सेट हो जाएगा और रेसे भी हमारे नहीं दबेंगे। इस तरीके से बिल्कुल सूखा सूखा मारना है। एक कोट मारने के बाद में थोड़ा सा इसको छोड़ना है, चार पाँच मिनट, ज़्यादा नहीं छोड़ना है इसको। उसके बाद में सेकेंड कोट अप्लाई करना है इस तरीके से। ये सेकेंड कोट है हमारा। अब थोड़ा सूखने देंगे इसको चार पाँच मिनट फिर से, फिर इसके ऊपर हम थर्ड कोट मारेंगे। इस तरीके से तीसरा कोट मारेंगे हम इसके ऊपर। अब ये आपको जितना डार्क करना हो उतनी गद्दियाँ इसके ऊपर आप मार सकते हैं। जितनी गद्दियाँ आप इसके ऊपर मारेंगे ये उतना ही डार्क होता चला जाएगा रेड टोन पे, क्योंकि हमने इसमें रेड ब्राउन स्टीनर का प्रयोग किया है। तो चलिए मैं पूरा कलर सेट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि अगला स्टेप कौन सा करना है हमें। बस गद्दी आपको सूखा सूखा सूखी सूखी रगड़नी है, वो कलर सेट हो जाएगा हमारा। देखिए इस तरह का हो गया है ये। और अभी देखिए हमने पूरा कलर सेट कर लिया है। ये देखिए रेड टोन पे है, अभी थोड़ा सा अंधेरा है, बाकी मैं आपको दिन में दिखाऊंगा कि किस तरह का कलर हो गया है इसका। तो अभी हम इसके ऊपर ग्लोसी अप्लाई कर रहे हैं, मेलामाइन ग्लोसी। बाकी आप चाहें तो और भी सीलर मार सकते हैं इसके ऊपर। इस तरीके से इसके ऊपर मेलामाइन ग्लोसी अप्लाई करनी है। इसको एक बार ही मारना है आपको, दूसरी बार मारने के लिए इसको सुखाना पड़ेगा, उसके बाद में ही हम इसके ऊपर सेकेंड कोट अप्लाई कर सकते हैं। अब इसको मिनिमम चार पाँच घंटे तक छोड़ना पड़ेगा सूखने के लिए, या आप ज़्यादा भी छोड़ सकते हैं। सूखने के बाद में हम इसके ऊपर रेगमाल लगा लेंगे एक बार हल्का हल्का। देखिए सूख चुका है अभी हमारा। अब इसके ऊपर हम रेगमाल लगा लेंगे। ये तीन सौ बीस नंबर का रेगमाल है, बाकी आप चार सौ नंबर भी यूज कर सकते हैं इसके ऊपर वाटर प्रूफ का। और इसको आप पानी से भी लगा सकते हैं या सूखा भी लगा सकते हैं। अभी आप सूखा ही लगाएं इसके ऊपर, क्योंकि अभी हमने इसके ऊपर से पहला कोट ही मारा है। इस तरीके से इसके ऊपर दबा के मार देना है ताकि ब्रश के निशान कट जाए। ये देखिए लगभग सारे ब्रश के निशान कट चुके हैं हमारे। अब इसके ऊपर हम सेकेंड कोट अप्लाई करेंगे, साफ करके इसको कपड़े से। फिर इसके ऊपर हमें सेकेंड कोट अप्लाई करना है मेलामाइन ग्लोसी का। इस तरीके से इसके ऊपर सेकेंड कोट अप्लाई करना है।
उसके बाद में इसको सूखने के लिए छोड़ देना है चार पाँच घंटे। अगर आप इसको धूप में रखते हैं तो ये दो तीन घंटे में ही सूख जाएगा। बाकी छाया में अगर नॉर्मल मौसम है तो चार पाँच घंटे तक छोड़ना पड़ेगा इसको। बाकी अगर सर्दी का मौसम है तो इसको ज़्यादा छोड़ना पड़ेगा, सात आठ घंटे तक। तो देखिए अभी हमारा सूख चुका है पूरा, ये पानी लगा हुआ है इसके ऊपर और कुछ नहीं है। अब इसके ऊपर हमें रेगमाल लगाना है, वही 320 नंबर का जो हमने पहले लगाया था। अब इसको पानी के साथ में लगाना है। सारे निशान जो ब्रश के निशान हैं वो सारे हमें मिटा देने हैं, पूरा दबा के रगड़ देना है, बस इसका कलर नहीं निकलना चाहिए। बाकी सारा सारी ग्लोसी जो भी है वो कट जानी चाहिए, सारी शाइनिंग इसकी ख़त्म हो जानी चाहिए, तभी ब्रश के निशान हमारे जाएंगे। तो देखिए हमने इस पूरी कटाई कर ली है इसकी, पूरा पानी सुखा देना है इसका। ये देखिए अभी हमारा सूख चुका है पूरा। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, अगर आपको इसके ऊपर लास्ट में कंपाउंड करना है तो आप ब्रश मार सकते हैं। अगर आपको कंपाउंड नहीं करना है तो आप कपड़े की गद्दी से इसके ऊपर मारें ग्लोसी। कपड़े की गद्दी से हमारे कम निशान आएंगे और ग्लोसी को थोड़ा सा पतला कर लें और बिल्कुल कपड़ा निचोड़ दें, उसके बाद में इसका प्रयोग करें। इस तरीके से इसके ऊपर प्रयोग करें। कपड़े की गद्दी से हमारे निशान कम आएंगे, ब्रश से निशान थोड़े से ज़्यादा आते हैं। ये देखिए अभी सिंगल कोट लगा है, इसको सूखने देंगे दो तीन घंटे। उसके बाद में इसके ऊपर हम सेकेंड कोट अप्लाई करेंगे। मैं इसके ऊपर कपड़े की गद्दी से ही तीन चार कोट अप्लाई करूंगा, उसके बाद में कंपाउंड भी लगाऊंगा इसके ऊपर। बाकी आप चाहें तो इसको छोड़ सकते हैं, बिना कंपाउंड लगाए भी छोड़ सकते हैं, बस थोड़े से निशान दिखाई देंगे इसमें, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। या फिर इसको आप छोड़ भी सकते हैं, बाद में भी कंपाउंड कर सकते हैं, दो चार महीने के बाद में भी इसके ऊपर कंपाउंड किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलिए मैं इसको पूरा फाइनल कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह की फिनिशिंग आएगी और कंपाउंड करने में हमें क्या-क्या सामान की ज़रूरत पड़ेगी और कंपाउंड कैसे होगा। देखिए अब हमारी इस तरह की शाइनिंग है, दिख नहीं रही थोड़ी सी, लेकिन शाइनिंग पूरी है, प्रॉपर है। हल्के से निशान है गद्दी के, बाकी कोई दिक्कत नहीं है इसके ऊपर। आप चाहे तो इसको छोड़ सकते हैं ऐसे ही, नहीं तो कंपाउंड जो करना है आपको तो इसको कम से कम अड़तालीस घंटे तक छोड़ना पड़ेगा सूखने के लिए, उसके बाद में ही हम इसके ऊपर कंपाउंड कर सकते हैं। ज़्यादा छोड़ने से हमें फ़ायदा ये होता है कि कटाई इसकी जल्दी हो जाती है, बाकी आप चौबीस घंटे में भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो देखिए अभी हमारा ये सूख चुका है पूरा, इस तरह की फिनिशिंग है, थोड़ी सी इसके ऊपर डस्ट वगैरह जम गई है। तो हमें इस, अभी इसके ऊपर कंपाउंड करना है, इसके पूरे निशान मिटाने हैं, बिल्कुल स्प्रे गन वाली फिनिशिंग देनी है इसकी। तो हम कंपाउंड करेंगे इसके ऊपर।
कंपाउंड करने के लिए इसके ऊपर रेगमाल लगाना पड़ेगा। हम बिना रेगमाल लगाए कंपाउंड नहीं हो सकता इसके ऊपर। ये देखिए हमारे पास कंपाउंड है, निप्पॉन कंपनी का है। बाकी आप चाहें कोई दूसरा भी ले सकते हैं, रबिंग कंपाउंड भी ले सकते हैं। रेगमाल हमें इसके ऊपर एक दो हज़ार नंबर की ज़रूरत पड़ेगी, पंद्रह सौ नंबर या फिर हज़ार नंबर और छः सौ नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। छः सौ नंबर इसलिए हम लगाएंगे ताकि इसमें जो निशान, गद्दी के निशान है वह कट जाए। बाकी अगर आपने स्प्रे से इसको किया है तो आपको छः सौ नंबर लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप हज़ार नंबर और दो हज़ार नंबर का ही प्रयोग करें पानी के साथ में ही। ये हम छः सौ नंबर का रेगमाल लगा रहे हैं क्योंकि हमने इस पर गद्दी का प्रयोग किया था, तो उसके निशान मिटाने के लिए हम छः सौ नंबर का प्रयोग करेंगे। तो इसको अच्छी तरह से दबा के लगा देना है ताकि गद्दी के निशान पूरे कट जाएं। और पानी का प्रयोग आपको ज़्यादा ही करना है, सूखा इसको नहीं मारना है। और आसपास डस्ट वगैरह नहीं होनी चाहिए, नहीं तो उसके भी निशान आ जाते हैं जब रेगमाल लगाते हैं हम। देखिए अभी हमारा एक रेगमाल लग चुका है, अभी पता नहीं लग रहा है, लेकिन हमने पूरे निशान इसके मिटा दिए हैं। अब इसके ऊपर हम दूसरा रेगमाल लगाएंगे जो कि हज़ार नंबर या फिर पंद्रह सौ नंबर का होगा। ये देखिए पंद्रह सौ नंबर, उसके बाद में हम दो हज़ार का प्रयोग करेंगे। ये रेगमाल हमें थोड़ा ही ज़्यादा ही लगाने हैं क्योंकि फिनिशिंग वाला काम यही करते हैं। पंद्रह सौ रेगमाल थोड़ा सा कम लगाएंगे, बाकी दो हज़ार नंबर का रेगमाल हमें थोड़ा ज़्यादा ही लगाना है इसके ऊपर। चलिए मैं इसको पूरा लगा लेता हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, पाँच दस मिनट। तो मैं लगाने के बाद में आपको दिखाता हूँ कि किस तरह का हो गया है ये। देखिए अभी हमने पूरा रेगमाल लगा दिया है। जब आपका बढ़िया रेगमाल लग जाएगा तो देखिए पानी टिक नहीं रहा है इसके ऊपर, तो पानी नहीं टिकेगा और हल्की फुल्की शाइनिंग भी नज़र आने लगेगी आपको। तब आपको समझ जाना है कि इसके ऊपर रेगमाल लग चुका है बढ़िया से। अब इसको साफ़ कर लेना है, पूरा पानी सुखा लेना है हमें। उसके बाद में हमें इसके ऊपर कंपाउंड ही करना है, बाकी कुछ नहीं करना है। तो देखिए ये हमारे पास कंपाउंड है निप्पॉन कंपनी का। बाकी आप चाहें तो दूसरा भी कोई ले सकते हैं, रबिंग कंपाउंड ले सकते हैं। ये वाइट कलर का है। इस तरीके से इसको लगा के कपड़े से पूरे में लगा देना है। उसके बाद में आप इसको कपड़े से भी रगड़ सकते हैं शाइनिंग लाने के लिए, या फिर आप बफिंग मशीन का भी प्रयोग कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है तो। बाकी हमारे पास अभी बफिंग मशीन अवेलेबल नहीं है तो हम इसको हाथ से ही फिनिश करेंगे पूरा। हाथ से थोड़ी सी मेहनत आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी, बाकी बफिंग मशीन से मेहनत कम करनी पड़ती है, उसमें मेहनत आपकी लगती नहीं, वो सारा काम अपने आप ही करती है मशीन। तो अभी इसको रगड़ना है, जितनी जितना जोर लगा के आप रगड़ सकते हैं इसको रगड़िए, जब तक कि इसमें पूरी शाइनिंग ना आ जाए तब तक इसको रगड़ते ही रहना है। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, पाँच दस मिनट लगेगा। जैसे जैसे आप यह गद्दी रगड़ते जाएंगे, कपड़ा रगड़ते जाएंगे, वैसे वैसे इसमें शाइनिंग आती जाएगी।
वो आपको पता ही लग जाएगा कि इस पूरी शाइनिंग आ गई है नहीं। अभी मैं आपको बाहर निकाल के दिखाऊंगा इसको। देखिए अभी हमारी शाइनिंग आनी शुरू हो गई है। अब इसके ऊपर हमें कपड़ा रगड़ते ही रहना है जब तक कि पूरी शाइनिंग नहीं आ जाती है। तो मैं इसके ऊपर पूरा कपड़ा रगड़ लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ये देखिए हमारी लास्ट में फिनिशिंग इस तरह की होगी। हमने इसके ऊपर कंपाउंड करके कपड़ा रगड़ लिया है पूरा और बिल्कुल हाई ग्लॉस फिनिश हो गई है। ऐसा लग रहा है कि इसके ऊपर पानी है, लेकिन ये बिल्कुल ओरिजिनल पॉलिश है। इसी तरह की लुक आएगी अगर आप यह स्टेप फॉलो करते हैं तो। और कई भाइयों के हमारे पास कमेंट आते हैं कि यह वीडियो फेक है, इसकी शाइनिंग इस तरह की नहीं होती है। तो आप मुझे बताएं कमेंट करके कि इसमें आपको क्या फेक लग रहा है। ये मेरे पास मोबाइल है, बाकी कैमरा तो है नहीं, बाकी एच डी क्वालिटी में वीडियो है ये। आप चाहे जिस तरह से घुमा के देखिए इसको, बिल्कुल ओरिजिनल फिनिशिंग है इसकी, कुछ भी फेक नहीं है इसमें। देखिए मैं इसके ऊपर कपड़ा भी रगड़ रहा हूँ, आप जो मर्जी इसके ऊपर कीजिए, कुछ कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसकी शाइनिंग इसी तरह से रहेगी, पाँच सात साल तक ऐसे ही शाइन करता रहेगा ये। इसी तरह की और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं, ताकि मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आपके फ़ोन पर मिल जाए। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, thanks for watching.